नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Natures Gardening में। और आज का हमारा प्लांट है merigold का। और ये जो आप देख रहे हैं मिनी merigold है, छोटा सा, जिसको हम लोग चंदैनी गोंदा बोलते हैं हमारे कॉमन लैंग्वेज में। आप लोगों की तरफ क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, हम लोग इसको मिनी merigold बोलते हैं। और बहुत ही सुंदर सा ये जो फ्लावर है दिख रहा है। merigold का फ्लावर जो है कॉमन है, सबसे कॉमन फ्लावर है सर्दियों का। जिसको भी पसंद नहीं है, मतलब gardening उतना इंटरेस्ट नहीं रहता है जिसको, उनके घरों में भी आपको ये गेंदे का फूल जो है देखने को मिल जाएगा। और ये जो मेरा मिनी merigold है ये जो है नीचे लगा हुआ है, ये ज़मीन में लगा हुआ है और बहुत अच्छे से ये ग्रो किया है, बहुत अच्छा फैला हुआ है, आप देख ही रहे हैं। और इनकी जो फूल है कितने सुंदर हैं। तो मैं बोल रही थी कि सर्दियों में जिनको भी फूल नहीं पसंद, मतलब उतना इंटरेस्ट नहीं रहता है gardening का, फ्लावरिंग का, उनके घर में भी आपको ये गेंदे के फूल मिल जाएंगे, बहुत कॉमन है। और ये जो मेरे गेंदे हैं ये हाइब्रिड गेंदे हैं और ये मेरा पॉट में लगा हुआ है। और इनकी जो साइज़ है बहुत बड़ी-बड़ी है, आप देख रहे हैं। उतनी फ्लावरिंग अभी नहीं हुई है, कलियां पूरी बन रही हैं। तो मैंने इसको आप लोगों के साथ शेयर किया है कि इसमें क्या हम करें। और बहुत इजी टू ग्रो फ्लावर है ये merigold का, बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला जो है merigold का पौधा ये है। जैसे आपके घर में कभी पूजा वगैरह है और आप गेंदे का फूल अपने पूजा की थाली में रखे हैं, उसको आप क्या करिए, उसको आप सुखा दीजिए, छाया में आप उसको रख दीजिए, ऐसे ही तोड़ कर नहीं सुखाइए, आप उसको ऐसे ही ऐसे रख देंगे तो छाँव में रखने के बाद जैसे सूख जाता है, उसको फिर आप ज़मीन में आप लगा दीजिए और आसानी से वो जो है वो उसके जो बीज हैं वो निकल आते हैं। तो अगर आप इसके गेंदे के फूल को अगर ऐसे तोड़ के सुखाते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, उसकी जो लंबी-लंबी जो बीज रहती काली-काली सी, वो क्या डैमेज हो जाता है तो निकलता नहीं है। तो उससे अच्छा है कि आप उसको वैसे ही छोड़ दीजिए छाँव में और वो सूख जाता है। सूख जाने के बाद आप उसको आसानी से उसको लगा सकते हैं। वैसे ये स्टेम से भी लग जाता है, लेकिन उतना सक्सेस नहीं रहता है स्टेम से। आप देखेंगे कि स्टेम से जो लगाते हैं वो उतना सक्सेस नहीं होता जितना अच्छा वो बीज से ग्रो होता है और बीज से हेल्दी रहता है, है ना। तो आप कोशिश ये करिए कि इसको बीज से ही लगाएं।
स्टेम से भी लगता है, लेकिन वो आप देखे होंगे कि स्टेम गेंदे का जो फ्लावर जो होता है, गेंदे का जो प्लांट होता है, उसमें भी स्टेम जो रहता है उसमें भी छोटे-छोटे जड़ें निकल आती हैं, तो आप वहाँ से उसको कट करके लगा सकते हैं, है ना, स्टेम से। तो बहुत अच्छा है ये, बहुत ईजिली ग्रो होने वाला प्लांट है हमारा merigold का। और आप देखेंगे कि इसकी जो कंडीशन है, हम मैं बताती हूँ इसकी कंडीशन, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है। सबसे पहले तो इसको पूरी फुल सनलाइट चाहिए। गेंदे का जो फ्लावर होता है उसको पूरे दिन की धूप चाहिए। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है ये और बहुत ही खूबसूरत है। आप देख ही रहे हैं इसकी साइज़ बड़ी बड़ी कितनी, एक पूरे हाथ भर के अब मेरा जो ये फ्लावर है आ रहा है। तो इसको आप ऐसी जगह रखिए जहाँ सुबह मॉर्निंग से जो धूप आ रही है वो शाम तक रहे, मतलब फुल सनलाइट इसको मिलनी चाहिए। ऐसे जगह आप इसको रखिए। बहुत ही हार्डी प्लांट है। आप इसको छाँव में मत रखिए, धूप पूरे दिन की धूप इसको मिलती रहे ऐसी जगह आप इसको रखिए। और ये जो आप देख रहे हैं, मेरा तो सामने ही सुबह होते ही जो सनलाइट पड़ती है मेरे जो गेंदे के फ्लावर में, वैसे उसी जगह मैं रखी हुई हूँ इसको कि पूरे दिन की धूप, सुबह से लेके शाम तक की धूप पूरा मेरे जो पॉट है उनमें पड़ता ही है। और बात कर लेते हैं पानी की, तो इसमें पानी आप देखकर डालिए कि ऐसा नहीं है कि आप एक पौधे में शुरू किए। देखिए ये जो मेरा पॉट है इसकी जो मिट्टी है सूखी हुई है, आप देख ही पा रहे हैं इसकी जो मिट्टी है सूखी हुई है, तो इसको मैं अभी पानी नहीं डालूँगी। इस वाले मिट्टी में भी थोड़ा सा ये है ड्राइनेस है, और इसमें जो है उसके साइड में जो आपको दिख रहा होगा ये वाला, इसकी भी, इसके पत्ते देखिए, इसमें आज मैं पानी डालूँगी। थोड़े पत्ते भी थोड़े से ये हो गए हैं, सूखा हुआ है, तो इसमें आज मैं पानी डालूँगी। आपको सर्दियों के जितने भी प्लांट हैं उनको देखकर ही पानी देना है, कि ऐसा नहीं कि एक बार शुरू किए, एक सा सामने से स्टार्ट किए तो पानी देते जा रहे हैं देते जा रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। देख कर दीजिए, अगर इसमें पानी है तो उसको ना देकर जिसमें पानी नहीं है उसको पानी दीजिए। और कोशिश ये करिए कि पानी सुबह सुबह के टाइम में दस बजे तक दे दीजिए, क्योंकि धूप रहता है। और अगर शाम के टाइम अगर आप पानी देते हैं तो कोशिश ये करिए कि शाम के समय में भी चार से पाँच बजे के बीच ही, क्योंकि बाद में उसको जो सनलाइट है वो मिल सके, जो पत्तों में पानी अगर पड़ जाते हैं वो भी सूख जाएँ। नहीं तो शाम के समय में क्या होता है, पानी डालने से फ्लावर में जो है पानी कभी नहीं देना चाहिए, पत्ते जो ख़राब हो जाते हैं, फंगस लगने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं हमारे merigold में।
और मिट्टी की बात करें तो मिट्टी आप इसको गेंदे को किसी भी मिट्टी में आप लगा सकते हैं, कोई भी मिट्टी में ये लग जाता है। लेकिन मैं जो है मिट्टी में मिट्टी बनाती हूँ तो एक साथ ही बना देती हूँ पूरा। तो आप अगर मिट्टी बना रहे हैं, अगर गमले में लगा रहे हैं तो आप थोड़ा सा देखकर उसका मिट्टी बनाइए कि वही है बजरी और रेत और गार्डन सॉइल। और खाद की रिक्वायरमेंट इसको बहुत कम रहती है। एक भाग अगर खाद डाल रहे हैं तो उसको भी आप एक की जगह हाफ आधा कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा जो खाद है है ना, खाद अगर ज़्यादा दे देंगे तो इसमें फ्लावर कम, पत्ते ही पत्ते ज़्यादा निकलेंगे, क्योंकि नाइट्रोजन इसको ज़्यादा मिलेगा खाद से तो ये सिर्फ पत्ते ही निकालेंगे, बहुत बड़े-बड़े पत्ते हो जाते हैं तो पत्ते ही पत्ते हो जाएंगे। इसलिए आप उसमें जब मिट्टी तैयार करें तो खाद की क्वांटिटी आधा ही कर दीजिए। इसको बहुत ज़्यादा खाद नहीं पसंद है, इसलिए आप उसमें खाद की।